नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी को भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपका जो सबसे बिगेस्ट इशू आपकी लाइफ का हुआ है वो आपके करियर के रिगार्डिंग हुआ है, जिसमें बेबुनियाद इल्ज़ाम भी लगे गए हैं और बहुत लंबे समय से जॉब के रिगार्डिंग, सर्विस के रिगार्डिंग स्ट्रगल आपको फेस करना पड़ गया है। उसके पीछे क्या रीज़न है, किन कारणों की वजह से ये सब इश्यूज़ क्रिएट होते हैं, उस बारे में पहले मैं आपके सामने बात रखना चाहूँगा। जब भी राहु की भूमिका मस्तिष्क रेखा के ऊपर या फिर आपके भाग्य रेखा के ऊपर ज़्यादा होती है, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे इस पाम पिक में भले ही थोड़ा सा कम आपको दिख रहा हो, लेकिन अगर क्लोजअप में आप देखेंगे, अनदर पाम पिक्स में देखेंगे, साफ साफ दिखेगा कि बहुत सारी लगातार रेखाएं यहाँ पर आपके माइंड लाइन को टच कर रही हैं और लक लाइन को काट रही हैं। तो राहु रेखा जब होती है तो किसी न किसी प्रकार के षड्यंत्र के अंतर्गत आते हुए आप जैसे जातक देखने को मिलते हैं और राहु यहाँ पर वास्तव में अपना जहर दे देने वाले होते हैं। अब यहाँ पर ये डायरेक्ट असर आपके लक लाइन या फिर आपके जीवन रेखा पे नहीं कर रहे, मस्तिष्क रेखा में कर रहे हैं। इसलिए ये एक मस्तिष्क रेखा आपकी पूरी डिक्लाइन हो गई है और एक मस्तिष्क रेखा अपर पोजीशन में चल गई है। इतना बड़ा स्प्लिट होना, इतना बड़ा डिवाइडेशन होना माइंड लाइन में सीधे सीधे इस बात को इंडिकेट करता है कि कोई ना कोई बहुत बड़ी बात आपको कहीं ना कहीं ठेस पहुंचाई है। और क्योंकि ये मानसिकता को यहाँ पर दर्शाता है, तो जब भी कोई रेखा एकदम से नीचे जाने लगती है तो किसी न किसी प्रकार का जब शौक लगता है तब जाकर के माइंड लाइन एकदम से डिक्लाइन होती है। और ये जो नीचे जाने वाली मस्तिष्क रेखा, ये डीप थिंकिंग, बहुत ज़्यादा सोचने विचारने की प्रवृत्ति और एकदम उस ख्याल में डूबे रहने की प्रवृत्ति को दर्शाता है। अगर ये सहयोगी रेखा यानी अलग मस्तिष्क रेखा, सपोर्टिव माइंड लाइन यहाँ नहीं होती तो अधिकतर ऐसे जातक टेंशन, डिप्रेशन, एंजाइटी, इन सब के शिकार आसानी से हो जाते हैं। लेकिन ये जो अपर पोजीशन में रेखा है जो एकदम स्ट्रेट चल रही है, ये आपको मेंटल स्टेबिलिटी अच्छा दे रहा है कि जब जब आप इन सारे सोच में पड़ेंगे आपको बहुत ज़्यादा एक प्रकार से मेंटल प्रेशर, ये सारी चीज़ें तो आएगी, लेकिन वापस आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे तब जब आप नॉर्मल एक प्रकार से थिंकिंग करेंगे, वापस दूसरे कामों में इंगेज होंगे। तो ये माइंड लाइन आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी यहाँ पर दे रहा है, प्रैक्टिकलिटी, लॉजिकल पर्सनैलिटी में कन्वर्ट कर रहा है और इस प्रकार के ट्रबल सिचुएशन को हैंडल करने में मदद कर रहा है। दूसरी बात, जब भी मंगल के तरफ से रेखा आकर के माइंड लाइन में अटैच होती है तो ये व्यक्ति के अंदर कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है, हिम्मत को बढ़ाता है, सहन शक्ति को बढ़ाता है और ये रेखा व्यक्ति को हार मानने नहीं देती। लेकिन जैसा हम साफ साफ देख सकते हैं कि राहु रेखा की भूमिका सबसे ज़्यादा यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ जो राहु रेखा है आपकी माइंड लाइन पर आकर के बार बार जो टच होना शुरू हुई है वो तकरीबन 38 के बाद से ही शुरू हो गई थी, लेकिन इसने अपना सबसे ज़्यादा असर 46 के बाद में आकर के दिखाया। 46 का एज इसलिए यहाँ पर आपके साथ इशू हो गया क्योंकि जब भी सूर्य के ऊपर में यहाँ पर खासकर आप देख सकते हैं आपको आइलैंड का फॉर्मेशन साफ साफ यहाँ पर देखने को इस प्रकार से मिलेगा।
इसके लिए एक, एक और क्लोजअप में आते हैं। तो यहाँ पर आप देखें तो ये आपकी सूर्य की रेखा है और एक आइलैंड का फॉर्मेशन यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। एक आइलैंड एक आपको यहाँ दिखेगा, एक हल्का सा आइलैंड का फॉर्मेशन इधर दिखेगा। तो आइलैंड का फॉर्मेशन जब भी सूर्य रेखा पे होता है तो इस कंडीशन में करियर के रिगार्डिंग स्ट्रगल, स्ट्रेसेस और रुकावट करियर के रिगार्डिंग डेफिनेटली आता हुआ देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर एक अच्छा साइन मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा कि आप अपने जो कोर्ट केस चल रहा है या जो प्रॉब्लम चल रही है उसमें विजय प्राप्त करेंगे, क्योंकि जब भी मंगल के ऊपर सीधी खड़ी रेखा इस प्रकार से होती है आउटर मार्स पे, तो ये विजय प्राप्ति के योग को निर्मित करता है। इस कंडीशन में रोग, ऋण, शत्रु जीवन में खत्म होते हैं और अगर कोई एनिमीज भी है जो आपको आपका काम बिगाड़ना चाहता है, आपका हर काम में तकलीफ देना चाहते हैं, ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। बस आपको आगे से रह करके कुछ नहीं करना है। तो एक ये सिग्निफिकेंस बहुत अच्छा है क्योंकि मंगल मजबूत है तो आपको कोई हरा नहीं सकता है, सामने वाले खुद ही घुटने टेक देने वाले रहेंगे। दूसरा, जो सूर्य की जो रेखा है वो भले ही से ही आइलैंड के साइन के साथ है, अनदर लाइन के साथ है, लेकिन अनदर एक लाइन आगे चल करके बढ़ रही है जो कॉन्फिडेंस को, रिस्पेक्ट को रीगेन यहाँ पर आपकी सर्विस को इंडिकेट कर रही है और ये अप्रोक्सीमेटली अपना रिजल्ट अराउंड 57 और 8 के आसपास में देगा। खासकर 57 के आसपास में ये अपना रिजल्ट बहुत प्रोमिनेंट देगा। वो समय इसलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि उस समय आपकी जो अनदर लाइन्स हैं सैटर्न के ऊपर वो भी मजबूती से आगे बढ़ रही हैं और दूसरा जो आपकी यहाँ पर लाइफ लाइन है उसमें भी एक प्रकार से बायफोर्क, तो लाइफ लाइन में जब भी इस प्रकार से डिवाइडेशन होता है तो ये बहुत अच्छा साइन माना जाता है हेल्थ के लिए। आपका एक प्रश्न ये भी था कि आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा डाउन हो गया है, तो यहाँ पर जब भी ऐसे बायफोर्क के साइन होते हैं, क्योंकि ये केतु का पोजीशन है, तो केतु जो भी एक प्रकार से एंजाइटी रहती है, जो भी कॉन्फिडेंस में कमी रहता है, जो भी डर भय चिंता रहता है, वो सारी चीज़ों को केतु ग्रह यहाँ पर ख़त्म करते हैं। इसीलिए अंत में मोक्ष प्राप्ति के योगों का निर्माण किया गया है Hast rekha में। क्यों? क्योंकि केतु ही मोक्ष के द्वार तक लेकर के जाते हैं। तो इसका सीधा सीधा तात्पर्य यह होता है कि जब इस प्रकार से स्प्लिट होती है, मल्टीपल्स लाइन या ब्रांचेस जो है क्रिएट होते हैं, तो व्यक्ति के जीवन में कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ना या फिर स्वास्थ्य में सुधार अच्छा होना या जीवन शैली में नए नए प्रकार की गतिविधियां यानी पॉजिटिव वे में होने लगना। जैसे चंद्र की तरफ रेखा जा रही है तो ये ट्रैवलिंग का सुख बहुत अच्छा देगा। अंदर यानी शुक्र की तरफ रेखा झुक रही है तो फैमिलीज के रिगार्डिंग बेनिफिट्स मिलना या फैमिली से बहुत जो है कनेक्शन स्ट्रांग होना। और जो मिडिल में रेखा आ रही है वो करियर के रिगार्डिंग स्टेबिलिटी या कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी देना। ये सारे कॉम्बिनेशंस यहाँ पर बहुत स्ट्रांगली दिखाई दे रहे हैं। तो इसीलिए यहाँ पर आपका 57 से बहुत अच्छा तरक्की वापस से होने की संभावनाएं हैं और लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य और बहुत मजबूती से अपना जीवन शैली अगेन जीने की संपूर्ण युति यहाँ दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ एक रेमेडी सजेस्ट कर दिया जाएगा whatsapp पर काल भैरव अष्टकम के विषय में। उसका रेमेडी करने से आपका जो सूर्य की स्थिति है और राहु की स्थिति है वो बिल्कुल प्रबल होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि राहु और सूर्य के दोष के कारण बदनामी प्राप्त होती है या षड्यंत्र के जो है एक प्रकार से बीच में आते हुए देखने को मिलते हैं, षड्यंत्र होते हुए देखने को मिलता है। तो इन सारी चीज़ों से और बेबुनियाद इल्ज़ाम और बेबुनियाद तकलीफ परेशानी, इन सारी चीज़ों से दूर आप हट पाएंगे। और जो 57 में हमको दिख रहा है सफलता, वो कहीं ना कहीं जल्दी भी आपको आ सकती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है, कॉन्फिडेंस रखना है और विश्वास रखना है। ये तीन चीज़ रखिए, बहुत ड्रास्टिक वो पॉजिटिव चेंजेस आपको आपकी लाइफ में 100% देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आते हैं ओवरऑल पाम के एनालिसिस के ऊपर। तो देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपैरिजन में थोड़ी सी शॉर्ट है, जो एक इंस्टेंट डिसीजन टेकिंग हैबिट को थोड़े फास्ट डिसीजन मेकिंग स्किल को इमीडिएट वर्क करने की टेंडेंसी को इंडिकेट करता है। इस कंडीशन में कभी किसी के अंडर में ज़्यादा कंफर्टेबली वर्क नहीं कर पाते, क्योंकि खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स मन मुताबिक काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ पर किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है, इसलिए बहुत ज़्यादा पेशेंस अपने अंदर नहीं रख पाते, फटाफट काम करने की चेष्टा देखने को मिलती है। और यहाँ पर देखेंगे तो लिटिल फिंगर की लेंथ तकरीबन थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक अच्छे से पहुँच पा रही है। तो कम्युनिकेशन स्किल से लेकर के मार्केटिंग स्किल और वर्क मैनेजमेंट बहुत बढ़िया देखने को मिलता है। इस कंडीशन में बिजनेस लक या सेंस भी बहुत अच्छा क्रिएट होता है, क्योंकि ये मल्टीपल्स लाइन मार्केट का नॉलेज बहुत अच्छा दे पाती है और इसकी और भी बहुत अच्छी खासियत होती है। लेकिन जब इस प्रकार का मरकरी देखने को मिले तो बिजनेस, ट्रेडिंग, इंपोर्ट एक्सपोर्ट या फाइनेंस और शेयर मार्केट, इन सब के रिगार्डिंग बेनिफिट मिलने के चांसेस हाई होते हैं। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर के लेंथ में थर्ड फिंगर के लेंथ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो वो रिस्क टेकर बनाता है, और जब लिटिल फिंगर इतना पॉजिटिव हो तो कमिटमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग रख पाते हैं। जो कहा है वो निश्चित रूप से कर दिखा पाने की योग्यता और एक समय पर एक से ज़्यादा काम ईजिली हैंडल टेकल करने की योग्यता बहुत अच्छी यहाँ देखने को मिलती है। यानी मैनेजमेंट बहुत बढ़िया यहाँ पर आपका इस प्रकार का मरकरी दे रहा है। थर्ड फिंगर के लिए जब भी स्ट्रॉन्ग पाई जाती है तो ये क्रिएटिविटी व आर्टिस्टिक क्वालिटी को इंडिकेट करता है। तो हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन करना, कुछ ना कुछ माइनर चेंजेस करते रहना, ये भी बेसिक नेचर में देखने को मिलता है। और सेल्फ मेड पर्सनैलिटी का बहुत इंपॉर्टेंट साइन ये होता है। तो सिर्फ खुद के मेहनत और पराक्रम से ही जीवन में सफल होते हुए दिखाई पड़ते हैं। जब भी फर्स्ट फिंगर की लेंथ थोड़ी ज़्यादा शॉर्ट हो जाती है तो ये एक प्रकार से डाउन टू अर्थ किस्म के नेचर को दर्शाता है, और इस कंडीशन में रिजर्व टाइप का पर्सनैलिटी क्रिएट होता है, जिसके कारण बहुत जल्दी किससे घुल मिल नहीं पाते या अपने आप को बहुत रिजर्व बस एक प्रकार से सीक्रेटिव रखते हुए देखने को मिलते हैं। इस कारण से आप जैसे जातक कई मरतबा अपना खुद का अधिकार भी खो देते हैं, क्योंकि आपको अपना हक लेना नहीं आता है। उतना आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटी, टीचिंग क्वालिटीज़ या बोल्डनेस जो हम कह सकते हैं, या जो छीन के लेने वाली आदत जो होती है लोगों में, वो कहीं ना कहीं आपके अंदर नहीं है। इसके अलावा जब भी फर्स्ट फिंगर का थोड़ा बहुत भी झुकाव सैटर्न की तरफ होता है तो अध्यात्म में रुचि, धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति ज़्यादा उत्पन्न होती है। और फिंगर के ऊपर देख सकते हैं साफ साफ की सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला बढ़िया है, जो मित्रतापूर्वक स्वभाव को यहाँ पर दर्शाता है। और जितनी भी हल्की फुल्की आड़ी रेखा यहाँ पर है वो रिश्तों में होने वाले अनबन, मतभेद एवं दूरियों को भी व्यक्त करती है।
फिंगर के जो यहाँ पर आपके नोट्स हैं वो तकरीबन डेवलप कुल मिलाकर के ठीक है, तो स्पष्टवादी किस्म का व्यक्तित्व यहाँ पर ये देगा। छोटी छोटी रेखा यहाँ पर बीच बीच में है, तो ये थोड़ा सा हल्का सा जो जो है ट्रबल क्रिएट करती है, जैसे कि बार बार अपने लिए गए डिसीजंस या बनाए गए योजना में कुछ ना कुछ परिवर्तन करते हुए देखने को मिलते हैं या डाउट करते हुए देखने को मिलते हैं। फेलेंजर्स की स्थिति ठीक है, इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़िया रहने वाला है। लेकिन जब दूसरे पाम पिक में हम देखते हैं तो जब आप अपने हाथ को एकदम जॉइंट कर लेते हैं तो ये पर्वत एकदम दब जाता है। तो इसका सीधा तात्पर्य यह है कि देखते हैं आप कहीं ना कहीं बाहर से मजबूत है, लेकिन आंतरिक रूप से उतने मजबूत कहीं ना कहीं नहीं है। तो यहाँ पर यह सजेशन है आपको कि फिजिकल फिटनेस के अतिरिक्त कम से कम प्राणायाम या जॉगिंग को डेफिनेटली प्रेफर करें। ये करने से मंगल की स्थिति बहुत हथेली में मजबूत होती है और जैसे ही मजबूत होती है तो रक्तचाप से लेकर के मांसपेशियाँ तक बहुत अच्छे से परफॉर्म करने लग जाती है, जिसके तहत रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत हो जाता है। थंब का साइज शॉर्ट होने के कारण टू द पॉइंट बात करना आप जैसे जातकों के बेसिक नेचर में होता है। बहुत जल्दी आवेश में आते हुए या फिर बहुत जल्दी अपने लिए गए निर्णय, बनाए गए योजना में परिवर्तन करते हुए देखने को मिलते हैं। जब इस पर यव का चिन्ह होता है तो ये भाग्यशाली चिन्ह माना जाता है, क्योंकि ये इंट्यूशन या सिक्स्थ सेंस अच्छा देता है, अर्थात पूर्व अनुमान, आभास या सपनों के माध्यम से भविष्य के दृश्य देख पाने की योग्यता प्राप्त होती है, एंसेस्टर ब्लेसिंग्स प्राप्त होता है, आलीशान घर का सुख से लेकर के जीवन में तमाम तरह के रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी थ्रू आउट द लाइफ देखने को अच्छी मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो सेकंड फेलेंज की लेंथ अच्छी जा रही है, तो ये इस बात का इंडिकेट देखने को मिलता है। पाम के साइज़ के विषय में बात करेंगे तो पाम का साइज़ यहाँ पर आपके रेक्टेंगुलर शेप में थोड़ा स्ट्रांगली अवेलेबल है, तो शारीरिक मेहनत की बजाय मानसिक मेहनत से अच्छे से कर पाने की योग्यता प्राप्त होती है। और गुरु के विषय में बात करेंगे सबसे पहले तो आपका जो जुपिटर माउंट है वो यहाँ पर बहुत सही डेवलप्ड है। जुपिटर माउंट जब ऐसा डेवलप्ड होता है तो सांसारिक, पारिवारिक या दाम्पत्य सुख अच्छा प्राप्त हो पाता है। और जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि सपोर्टिव लाइन भी बहुत एक्टिव है, तो आपको आपके स्पाउस से बहुत अच्छा लक मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि जुपिटर एक्टिव होना अपने आप में एंसेस्टर ब्लेसिंग्स को इंडिकेट करने लगता है। और जब सपोर्टिव लाइन हो तो पार्टनर का बहुत बड़ा रोल फिर जीवन में देखने को मिलने लगता है। यहाँ पर इसके अलावा देखें तो कुछ आड़ी रेखाएं भी हैं जो धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति को यहाँ पर दर्शाती है। तो तमाम तरह के धर्म ग्रंथ और रहस्य विद्याओं के प्रति रुचि बढ़ती है, दयालु किस्म की प्रवृत्ति होती है, दानवीर देखने को मिलते हैं और एक प्रकार से कंपेशनेट टाइप का नेचर पर्सनैलिटी बिल्ड होता है। स्क्वायर जैसे साइंस बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट यहाँ नहीं है, लेकिन इन फ्यूचर अगर ये होते हैं तो वापस से वो पुराना इज्जत, मान सम्मान व पद प्रतिष्ठा आपको निश्चित रूप से प्राप्त हो जाएगा। विंडो साइन का थोड़ा सा फॉर्मेशन दिखाई हल्का सा यहाँ पर पड़ता दिखाई दे रहा है। इसके अलावा ये एक नॉलेजेबल, तो इस प्रकार का जो जुपिटर है वो एट द एंड आप जैसे जातकों को पॉजिटिव रिजल्ट देता ही है। इसलिए ओल्ड एज भी बहुत कंफर्टेबल पाया जाता है, बच्चे भी बहुत ज़्यादा संस्कारी लायक निकलते हैं।
और ये भी एक रिसोर्सेज का कारक होता है, तो रिसोर्सेज में कमी नहीं होती है। आप साफ सुथरे दिल के इसलिए भी दिखाई दे रहे हैं क्योंकि मल्टीपल ब्रांचेज आपके अपर पोजीशन में जा रही है हार्ट लाइन से, तो ये एक प्रकार का emotional sympathetical nature and approach और डेडिकेटेड पर्सनैलिटी, केयरिंग पर्सनैलिटी को इंडिकेट करने लगता है। देखिए क्या होता है कि जब भी हार्ट लाइन से ऐसी मल्टीपल ब्रांचेस निकलती है तो ये multi type of nature personalities को, मल्टी टाइप ऑफ इमोशंस को एक ही समय पर इंडिकेट करने लगता है। जो लोग अलग-अलग प्रकार से अपने जीवन में इमोशंस को एक्सपीरियंस किए रहते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा किसी से उम्मीद किया हो, वहाँ पे एक्सपेक्टेशन टूट जाए, धोखा मिल जाए, बिलीफ्स टूट जाए, तो ऐसे ब्रांचेस बहुत निकलने लगते हैं। दूसरी बात ये होती है कि ये ब्रांचेस जो सीधे जा रहे हैं ये थोड़ा प्रैक्टिकल लॉजिकल पर्सनैलिटी बनाते हैं, इस कारण से बहुत ज़्यादा इमोशनल डिसीजन या इमोशनल रिएक्ट करने से बच जाते हैं। लेकिन जैसा हम देख सकते हैं कि अधिकतर लाइंस अपर पोजीशन में यहाँ पर आपकी निकल रही है इस प्रकार से, तो ये सब रेखाएं दर्शा रही हैं कि आप कहीं ना कहीं emotional, sympathetical, pure hearted, soft hearted personality के ज़्यादा दिखाई पड़ रहे हैं। शनि के बारे में बात कर लेते हैं तो शनि के क्षेत्र पर जब भी हृदय रेखा से लक लाइन निकलती है तो ये इसे कहते हैं ट्रुथ लाइन। इस कंडीशन में झूठ, फरेब, दिखावटीपन, धोखेबाजी जैसी चीज़ों से दूर होते हैं और बहुत ज़्यादा न्यायप्रिय किस्म का व्यक्तित्व यहाँ पर ही उत्पन्न करता है। इसलिए आप जैसे जातक चाह करके भी धोखा नहीं दे पाते, झूठ नहीं बोल पाते और षड्यंत्र नहीं रच पाते। इसे अपॉर्चुनिटी लाइन भी इसलिए कहते हैं क्योंकि जिस भी चीज़ को पाने की चाहत होती तो ईश्वरीय कृपा के अतिरिक्त अपॉर्चुनिटीज़ आना शुरू हो जाता है। एक नेगेटिव पॉइंट इस रेखा का ये कह सकते हैं कि ये अपना रिजल्ट बहुत देरी से देता है। जहाँ पर आपकी होप खत्म होगी वहाँ पर ये अपने रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देना शुरू कर देगा। तो इस कंडीशन में समय पर काम ना बनते हुए थोड़ा देरी से काम बनता हुआ देखने को मिलता है। सिर्फ ये एक नेगेटिविटी है, बाकी ये लाइन बहुत अच्छी मानी जाती है। यहाँ पर जितनी भी अनदर लाइन्स हैं उस पर एक छोटा-छोटा आपको क्रॉस का साइन देखने को साफ-साफ मिल जाएगा। इधर पे आप देखें तो एक क्रॉस का इधर पे साइन दिखेगा और एक यहाँ दिखेगा। तो छोटे-मोटे जब क्रॉसेस के साइंस यहाँ पर होते हैं तो इसका सीधा तात्पर्य होता है कि जो भी भाग्य है उसमें कहीं ना कहीं कमी आती है, काम बनते बनते बिगड़ता है और कहीं ना कहीं मन मुताबिक काम नहीं बनता है, जिसके कारण संतुष्टि प्रॉपरली मिल नहीं पाती है। इस कंडीशन में किसी भी मंदिर में जाकर के कुछ भी श्रम सेवा करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। शारीरिक सेवा हो गई या फिर दान धर्म हो गया या कुछ भी अपने तरफ से सेवा हो सके देना चाहिए। जितने भी गरीब मजदूर तबके के लोग होते हैं उन सबको एटलीस्ट चाय पिलाना चाहिए। चाय भी कारक शनि का ही है। तो ये करने से क्या रहेगा कि आपका शनि का जितना भी नेगेटिविटी है वो कहीं ना कहीं दूर होना शुरू होगा, जिसके अतिरिक्त उदासीनता, लोनलीनेस और किसी भी तरह की रुकावटें, तकलीफें, अड़चने, बाधा खत्म होती दिखेगी, खुशियां आती दिखेगी, चेहरे पे चमक बढ़ने लगेगी, काम सही ढंग से प्रोसेस में आता हुआ देखने को मिलेगा, अपॉर्चुनिटीज़ देखने को अच्छे से मिलेगी, पैसा टिकने लगेगा, रुकने लगेगा और आपके हित में जो है बातें होना शुरू हो जाएगी।
तो ये चीज़ें आप डेफिनेटली करिए, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ ये दो ही काम आप कर लीजिए, आप देखिएगा कितना सही रिजल्ट्स आता है। और काल भैरव जो अष्टकम है वो सूर्य के लिए है। जब भी ऐसे कोर्ट केसेस हो रहे होते हैं या जॉब के रिगार्डिंग ट्रबल चल रहा होता है तो काल भैरव अष्टकम सुनने या पढ़ने से इन सारी चीज़ों के प्रति शुभ परिणाम आ जाता है और निश्चित रूप से आता ही है। तो ये दो चीज़ आप कर लीजिए, देख लीजिए within the couple of month क्या ड्रास्टिक चेंज आप जो है फील यहाँ पर कर पाएंगे। आपके हथेली में जो भी लक लाइन निकली है सब यहाँ पर आपके लाइफ लाइन से निकली है। तो ये इस बात को डिनोट करता है कि आप अपने मेहनत से बहुत ज़्यादा आगे बढ़े हैं। और दूसरा जो लक लाइन यहाँ पर कह सकते हैं तो वो मून से आपको आकर के कनेक्ट हुआ जो आपके स्पाउस के लक को क्रिएट कर रहा है। तो आप अपने मेहनत और स्पाउस के सपोर्ट से बहुत ज़्यादा तरक्की कर पाए हैं। 46 के एज तक आते आते तक यहाँ पर धुंधलापन आ गया। तो लक में जब इस प्रकार से धुंधलापन आता है तो ये सीधे सीधे किसी काम को रुकने जैसे योगों को और धनार्जन में होने वाली तकलीफों को व्यक्त करता है। और अगर लक लाइन के विषय में हम बात करें तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा राहु ने अपने प्रभाव दिए थे वो 35 का एज टच करते से ही देना शुरू कर दिया था, जिसके तहत अननेसेसरीज एक्सपेंसेस होते हुए यहाँ पर दिखाई देने लग रहे हैं। ये जो लक लाइन है ये हार्ट लाइन पर रुकी है। तो इमोशनल जब व्यक्ति स्टेबल नहीं हो पाते हैं, इमोशनल रिएक्ट या डिसीजंस ज़्यादा लेते हैं, और जब हमेशा मुंह के पास निवाला आता है तो रुकता है। जब आप जैसे जातक अपने आप को समझ नहीं पाते हैं, पहचान नहीं पाते हैं, अपने डिज़ायर एम्बिशंस फुलफिल नहीं कर पाते, तब अधिकतर मामलों में हार्ट लाइन पे ही लक लाइन रुकती है। तो ये जो रेमेडी है ये इसीलिए दिया गया है ताकि ये लक लाइन आगे बढ़ सके, और ये जैसे ही बढ़ता है आगे तो क्रॉसेस के जो भी छोटे मोटे साइंस हैं ये सभी ख़त्म होंगे। और इस लक लाइन के कंपैरिजन में आपकी मरकरी लाइन ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि ये लक लाइन पे तो रुकावटें भी हैं, एक दो बार ये रुकी भी है यहाँ पर, लेकिन जब मरकरी लाइन स्ट्रांगली जब चल रहा होता है तो ये थोड़ा सा जो है सपोर्ट ज़्यादा इंडिकेट कर रहा होता है बिजनेस के रिगार्डिंग या इंडिपेंडेंट वर्क के रिगार्डिंग। मरकरी लाइन सिर्फ बिजनेस को डिनोट नहीं करती, ये इस बात को दर्शा रही होती है कि आप जैसे जातकों में स्किल्स अच्छी है, स्पेशलिस्ट हैं किसी काम के रिगार्डिंग, लर्निंग जो कैपेबिलिटी है वो अच्छी है, और ये रेखा स्वास्थ्य भी सुधारती है, मनी मैनेजमेंट भी इवन जो है यहाँ पर अच्छा करती है और पैसा व्यापार के द्वारा अच्छे से आ पाता है। इसके अलावा जब भी मरकरी माउंट के ऊपर अधिक रेखाएं होती हैं तो इसे कहते हैं मेडिकल सिग्माटा। ये एक प्रकार का वो साइन होता है जिसमें आप जैसे जातक दूसरों को बहुत अच्छा हील कर पाने में, मोटिवेट कर पाने में, दुख दर्द कर्म कर पाने में उनकी सहायता करते हैं। इसलिए आप जैसे जातकों से लोग आगे से लेकर के कनेक्ट करना और आपके अंदर भी लोगों को बांधे रखने की सक्षमता, कन्विंस करने की योग्यता, अट्रैक्ट करने की योग्यता बहुत अच्छी होती है। किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, किस सिचुएशन को कैसे हैंडल टेकल करना है, आप जैसे जातकों से अच्छा कोई नहीं जानता। अब ये सारे कॉम्बिनेशंस क्या इंडिकेट कर रहे हैं कि लोग आपको मदद करना चाह रहे हैं, जुड़ना चाह रहे हैं, और आपके अंदर कैपेबिलिटीज़ है लोगों को कनेक्ट करने की और काम निकलवाने की। तो इस कंडीशन में डायरेक्टली ये बिजनेस लक को जो है क्रिएट करता है। बहुत सिंपैथेटिकल जो है अप्रोच को भी यहाँ पर यह क्रिएट जो है कर देता है। कैलकुलेटिव एक प्रकार से देखा जाए तो कैलकुलेशंस अकाउंटेंसी, रीजनिंग और मल्टीपल लैंग्वेजेस के प्रति नॉलेज, ये कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली दिखाई पड़ने लगता है। हृदय रेखा से जब भी रेखा थोड़ी नीचे की तरफ आती है तो सेवा भाव किस्म का व्यक्तित्व होता है, तो आगे से लेकर के दूसरों की मदद करना, करुणा दया हमेशा अपने अंदर रखना, ये नेचर में होता है। भले ही धोखा कितने दफ़ा मिल गया हो, लेकिन सामने वाला अगर हाथ फैला दे तो खाली हाथ जाने नहीं देंगे, इस प्रकार का भी व्यक्तित्व है आपका। और थोड़ा सा हिडन टाइप का नेचर क्यों है? क्योंकि हार्ट लाइन सैटर्न पे आकर के रुकी है, तो किसी के सामने दुख दर्द, रोना गाना, ये सारी चीज़ें आप जैसे जातकों को पसंद नहीं आता है। बात करें माइंड लाइन के बारे में तो माइंड और लाइफ लाइन में जब भी आइलैंड के फॉर्मेशंस बनते हैं तो ये क्या करता है कि स्टार्टिंग लाइफ थोड़ा सा टफ देता है। बचपन में फैमिली या हेल्थ के रिगार्डिंग माइनर स्ट्रगल स्ट्रेसेस होते हैं, और जैसे लाइफ लाइन के रिगार्डिंग यहाँ पर आइलैंड दिख रहा है साफ साफ, तो ये बाउंडेशन क्रिएट करता है जिसमें ज़्यादा ग्रोथ या इंडिपेंडेंस नहीं मिल पाती। तो ये समय आपके जीवन का अराउंड 21 से लेकर के 24 के बीच का था, और एक और जो आइलैंड हमको दिखाई पड़ रहा है वो 14 से लेकर के 16-17 के आसपास तक का है। इसके बाद आपकी माइंड लाइन की स्थिति बिल्कुल ठीक जा रही है। एकाएक रेखा जो डिक्लाइन होना शुरू हुई तो आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डीप थिंकर हो गए या फिर मल्टीटास्किंग नेचर के हो गए अराउंड 36 और 7 के एज के आसपास से, और उसके बाद से ये रेखा कंटिन्यू रन हो ही रही है। तो ये कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा अपने खुद के सोच में या खुद के दुनिया में लेकर के चल जाती है। इस रेखा को उन लोगों के हाथ में बहुत ज़्यादा पाया गया है जो लोग बहुत ज़्यादा क्रिएटिव पर्सनैलिटी के रहे हैं, बहुत अच्छी जिनमें आर्टिस्टिक क्वालिटी हुई है, जिन्होंने अपने कल्पना के बलबूते पर बहुत कुछ इस दुनिया को नया कुछ दिया है, इन्वेंशन किया है या रिसर्च किया है। और ये रेखा उन भी लोगों के हाथों पाई गई है जो मेंटल डिप्रेशन, एंजाइटी जैसी चीज़ों से भी बिलोंग किए हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि ये आपके ऊपर है कि आप अपनी मानसिकता क्या रखना चाह रहे हैं। अगर आप नेगेटिविटी या ओवर थिंकिंग में रह रहे हैं तो नर्व-, नर्वसनेस, एंजाइटी, ये सारी चीज़ें होना बहुत छोटी बात है। लेकिन अगर इसी माइंड को क्रिएटिव सेंस में लेकर के जा रहे हैं, जैसे अपने पैशन हॉबी को फॉलो कर रहे हैं, कोई नई चीज़ लर्न कर रहे हैं, स्किल्स पे काम कर रहे हैं, तो कोई ना कोई ऐसा लूप होल या कोई ना कोई ऐसा इन्वेंशंस भी आप कर सकते हैं जिसका, जिसके कारण दुनिया, देश दुनिया को कुछ नया प्राप्त हो सके और नाम आपका बहुत आगे बढ़ सके। दूसरा, मंगल की रेखा या ये रेखा तो आपको मेंटल स्ट्रेंथ बहुत अच्छा दे रही है, इसलिए ये आपको ये रेखा जब तक किसी के हाथ में होती है या जब भी देखने को मिली है तो ये रेखा और ये रेखा दोनों हार मानने नहीं देती। ये आपका पूर्व पुण्य रेखा है। ये रेखा बहुत ज़्यादा डेडिकेटिव, डेडिकेटेड पर्सनैलिटी क्रिएट करती है अपने काम के प्रति। बहुत सारे लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या बहुत सारे पेंडिंग कर्मास इस जन्म में आकर जब क्लियर होने होते हैं तब जाके ऐसी रेखा आती है, वरना सीधी सी बात है कि क्यों आप पे इल्ज़ाम लगे या क्यों आप पे इतनी तकलीफें हैं, तो वो सब पेंडिंग कर्मा है जो बियॉन्ड द यहाँ पर थॉट्स जो है होती हैं, जिस पे सिर्फ ईश्वर की ही जो है मर्जी यहाँ चल सकती है। दूसरी बात यहाँ देखेंगे तो माइंड लाइन में जब इस प्रकार से बायफोर्क होता है तो एक से ज़्यादा स्किल, टैलेंट या इंटरेस्ट आप जैसे जातकों में हमेशा पाया जाता है। लाइफ लाइन के ऊपर में देखेंगे तो लाइफ लाइन में पहली प्रोग्रेस लाइन जो निकली हुई है वो निकली हुई है अराउंड यहाँ पर आपकी 32 में, 36 में, 38 में। इन सभी एजेस में डिज़ायर एम्बिशंस कंप्लीट हुए हैं, लेकिन लगातार लाइफ में कुछ ना कुछ तकलीफ रुकावटें आती रही हैं। लेकिन देख सकते हैं कि सपोर्टिव लाइन कितनी ज़्यादा एक्टिव है। इसे guardian angel line and protection line कहते हैं। और जब ये रेखा होती है तो ये ईश्वरीय कृपा अनुकंपा को दर्शाता है। आपको आपके स्पाउस से, दूसरों से, इवन अननोन पर्सन से भी समय पर बहुत अच्छा सपोर्ट मिल गया है और ये आपको आगे भी मिलता रहेगा, बच्चों से बहुत अच्छा मिलेगा, इसलिए अनदर और अनदर सपोर्टिव लाइन्स आ रही हैं यहाँ पर। तो ये रेखा ने आपको बहुत बचाया है, अदरवाइज आपको हेल्थ के रिगार्डिंग या कोई ना कोई इशू हमेशा लगा रहता, उन सबसे रिकवर आप इस कारण ही कर पाए हैं। इसलिए हमेशा ईश्वर का धन्यवाद, लोगों का धन्यवाद या ग्रेटिट्यूड हमेशा आप जैसे जातकों को रखना चाहिए। मंगल की भी ये रेखा है तो ये प्रॉपर्टी देती है, तो प्रॉपर्टी के योग भी 57 के आसपास अच्छे दिखाई पड़ने लग रहे हैं। मंगल की स्थिति बहुत अच्छा है, बाहरी मंगल ही कंफर्म कर रहा है कि आप अपने केस में विजय प्राप्त कर लेंगे, वापस से आपका रेपुटेशन आएगा, वेल्थ अच्छा क्रिएट हो पाएगा और ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी और प्रॉपर्टी जैसे योग भी अच्छे से वापस क्रिएट हो पाएंगे। और ये सब होगा कब? 57 के आसपास, वो उसके बाद से। शुक्र पर जब भी आड़ी रेखा इतनी ज़्यादा होती है तो ये सब अननेसेसरी वरीज को क्रिएट करता है, जो ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग या फैमिली प्रेशर के द्वारा भी आता है। तो फैमिली मैटर को बहुत हल्के में लेवें, वहाँ भी बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की, ओवर थिंक करने की ज़रूरत नहीं है, ग्रेटिट्यूड रखें। और जब ऐसी आड़ी रेखा होती है तो ये इस बात को डायरेक्टली इंडिकेट कर रहा है, एक तो ये रेखा, और जब भी थंब के ऊपर भी आड़ी रेखा होती है तो ये हाइपर टेंशन वरीज को इंडिकेट करती है कि आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बेफिजूल की चिंता वगैरह कर रहे हैं। आप कहीं ना कहीं अपने आप को समय दीजिए, थोड़ा ओपन होइए, नेचर के जितना हो सके करीब आप जाइए, क्योंकि टेंशन लेने से या इतना हाइपर टेंशन वरीज करने से, ओवर थिंक करने से कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं होने वाला है। तो इससे अच्छा कहीं ना कहीं दूसरी चीज़ों के प्रति काम किया जाए, तो इस लाइफ को कहीं ना कहीं एंजॉय किया जाए, क्योंकि बहुत ये मनुष्य जो तत्व है ये बहुत मुश्किल से प्राप्त होता है, बहुत योनि के बाद ये चीज़ हमको प्राप्त होती है। तो इसको ऐसे ही जाया ना किया जाए, इसके ऊपर ध्यान ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि आप यहाँ पर डिप्रेस हैं, टेंशन में हैं, तो ये मत समझिएगा कि आप ही तकलीफ में हैं। आपको जो लोग देख रहे हैं वो लोग आपसे ज़्यादा तकलीफ में, क्योंकि वो लोग आपकी सबसे ज़्यादा केयर कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा आपके प्रति अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभा रहे हैं। तो ये इन सब विषयों पर थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, शुक्र की स्थिति बहुत अच्छी हो जाएगी। आड़ी रेखा जैसी कम हुई, इसका सीधा मतलब है कि टेंशन, वरीज, ओवर थिंकिंग, इन सारी चीज़ों से आप उठ रहे हैं, और ये जैसी ही होने लगेगा वैसी लाइफ में पीसफुलनेस, हैप्पीनेस और बहुत ज़्यादा खुशहाली, तरक्की, समृद्धि। शुक्र तो बैठे ही हैं ये सारी चीज़ें देने के लिए, शुक्र का काम ही है लग्जरीज, कंफर्ट्स, ये सारी चीज़ें देते रहना। लेकिन उसको ब्लॉक कौन कर रहा है? आप ही कर रहे हैं अपने मेंटेलिटी के अकॉर्डिंगली। तो उसको आप ओपन करिए, आप देखिए फिर कितना बेहतरीन मनोरंजन होने लगता है जीवन में, क्या खुशियाँ आपके ही नहीं पूरे घर परिवार में आने लग जाती हैं।
इसके अलावा केतु की स्थिति तो बहुत बढ़िया है। को, कुत्तों को फीड करते रहना हमेशा ज़रूरी होता है इस कंडीशन में। जब केतु अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हो केतु ग्रह हथेली में, तो कुत्तों को दूध पिलाना, टोस्ट खिलाने या जो भी आपको लगता है, यहाँ पर किसी भी कुत्ते को पर्सनल पालने का सजेशन नहीं दे रहे हैं, यहाँ पे स्ट्रीट डॉग की, की बात की जा रही है। तो ये करने से बहुत इंटरनल सोल को ऐसा लगता है जैसे फूड मिल गया हो, बहुत समय से इंटरनल सोल का कोई डिज़ायर है वो कंप्लीट हो गया हो। और ये चीज़ करते रहने से भाग्य बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाता है, तो अचानक से धन लाभ, अचानक से प्रगति, अचानक से कष्ट बाधा दूर होना शुरू होता है। चंद्र की आड़ी रेखा ध्यान व मन भटकाती है। इसके अलावा Money triangle इनकम्प्लीट है तो पैसा आया जीवन में ठीक, रुका नहीं, खर्चे ज़्यादा रहे और हमेशा खर्च होता भी है। आप चाहें तो इंडिपेंडेंट वर्क बिजनेस पे ध्यान दे सकते हैं, उससे आपको पैसा अच्छा रहेगा। लेफ्ट हैंड में देख लें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपकी माइंड लाइन बहुत ज़्यादा ही स्टेबल है, अच्छी चल रही है। और अपर पोजीशन में जब रेखाएं चलने लगती है तो ये एक प्रकार से लाभ कमाने की युति को भी इंडिकेट करता है कि आप जैसे ज़्यादा तक लाभ निकलवाने में सक्षम रहते हैं। इतने सारे बाइफोर के साइन मल्टीपल इंटरेस्ट को, मल्टीपल फीलिंग्स को एक ही समय पर इंडिकेट करते हैं, तो समझ में नहीं आता किस फीलिंग के अतिरिक्त काम करे, क्योंकि ये मूड स्विंग्स के इश्यूज़ को भी क्रिएट करने लगता है। कभी सीरियस, कभी प्रैक्टिकल, कभी इमोशनल, कभी सीरियस, इस प्रकार का नेचर यह दे, देता है। लेकिन मोर ओवर जो लाइफ लाइन है बाहर की तरफ झुक रही है तो स्पिरिचुअल कनेक्शन स्ट्रांग होगा, और जितना ज़्यादा स्पिरिचुअल एक्टिव होंगे उतना ज़्यादा इंटरनल पीस और बहुत ज़्यादा ही स्ट्रेस वरीस आपका ख़त्म होता सीधा का सीधा दिखेगा। यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।